हालो फ्रेंट्स आप देख रहे हैं वेद कुमार के घरेलुन उसके और इस वीडियो में आज हम बात करेंगे जीरे का सेवन करने के फायदों के बारे में दोस्तों जीरे को आप सुभे खाली पेट या रात के भोजन के बाद सेवन कर सकते हैं जीरे का पानी पी सकते हैं, जीरे का बोर्डर खा सकते हैं, ये हर तरीके से बहुत जादा फायतिमन्द है दोस्तो जीरा खाने में बहतरी नस्वाद और खुजबू देने वाला मसाला होता है ये सभी की किचन में मौजूद होता है इसके बिना कोई भी सबजी अधूरी है यह केवल एक मसाला मातर नहीं है दोस्तों बलकि इसके अन्य कई स्वास्तलाब भी होते हैं वजन कम करने के लिए भी जीरा बहुत जादा उपयोगी होता है इससे स्वाभाविक रूप से वजन कम करने में मदद मिलती है क्योंकि जीरे का पोडर का यदि हम सेवन करते हैं तो ये वसा के अवसोसन को कम कर देता है वजन कम करने के लिए ये जीरे का पोडर या जीरे का बना पानी हमारे सरीर के लिए बहुत फायदेमंद है इससे कोलेस्ट्रोल कम होता है हार्ट अटेक स से बचाता है इसमरन सकती बढ़ाता है खून की कमी को पूरा करता है पाचन तंतर ठीक करके गैस और एटन की जो समस्या है उसे दूर करता है दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपको जीरा खाने के बेमिसाल फायदों के बारे में बताने जा रहे हैं यदि आप 10 से 15 दिन जी दोस्तों मोटा पा घटाने के लिए जीरे का पानी आप पी सकते हैं आईए देखते हैं जीरे का पानी बनाने के विथी दो बड़े चमच जीरा लें उसे साफ कर ले और उसे एक गलास पानी में भेगोकर राद भर के लिए रख दें सुबह इसे उबाल ले और गरम गरम च इस्ता चरबी है उसे आप सरीर से बाहर निकाल सकते हैं दोस्तो चीरा बड़ी कमाल की चीज है मोटा पे को कम करने के लिए दही के साथ भी खा सकते हैं वजन को कम करने के लिए किसी भी धरह जीरे को खा सकते हैं पांच गिराम दही में एक चम्मच जीरा पॉडर मिलाकर इसको रोज खाएं सुवे खाली पेट भी खा सकते हैं जब आप खाना खा रहे होते हैं तो उसके साथ भी इसको खा सकते हैं दोस्तों इसके अलावा जीरे को और कई तरीकों से इस्तिमाल किया जा सकता है जैसे तीन गिराम जीरा पॉडर को पानी में मिलाएं और इसमें कुछ बूंदे सहथ की भी डालें फिर इसे पी जाएं वेजिटेपल सूप बनाएं और इसमें एक चम्मच जीरा डालें या फिर ब्राउन राइस बनाएं उसमें जीरा डाल दें यह सिर्फ इसका स्वादी नहीं बढ़ाएगा बलकि आपका वजन भी बहुत तेजी से कम करेगा इसके अलावा अदरक और नीबू ये दोनों जीरे की वजन कम करने की जो चमता है उसको बहुत जादा बढ़ा देते हैं इस तरह भी आप इसको वजन कम करने के लिए इस्तिमाल कर सकते हैं इसके लिए आप गाजर और थोड़ी सबजियों को उबाल ले इसमें अदरक को कद्दू कस करके डाल दे और साथ ही उपर से जीरा और नीम्बू का रस भी डाल दे आप इन सारी समगरियों को रात में डिनर में आप इसको ले सकते हैं और उसके बाद आप कुछ भी ना खाएं तो इससे आपका वजन बहुत तेड़ी से कम होगा दोस्तो चरवी को कम करने की बहुत जादा च्छमता होती है जीरे में जीरे में मौझूद पौशकतत और अंटी ओक्सिजन्ट मेटाबॉलिजम को बढ़ा देते हैं जिससे पेट की चरवी कम करने में हमें बहुत जाद मदद मिलती है जीरे पाचन क्रिया को बढ़ाता है और गैस से हमेशा के लिए छुटकार दिला देता है जीरे खाने को पचाने में मदद करता है जिससे गैस कम बनती है और एठन और पेट फूलना खराब पाचन की समस्या है दोस्तो जीरा गैस को बनने से रोकता है जिससे पेट में खाना अच्छे से पच जाता है हार्ट अटेक से भी जीरा हमें बचाता है जीरा खराब कोलेस्टरोल और फैट को सरीर में बनने से रोकता है इसलिए यह वजन कम करने में मदद करता है साथ ही साथ हार्ट अटेक से भी बचाता है दोस्तो ये गर्भवती महीलाओं के लिए भी वर्दान है जीरे के पानी से गर्भवती महीला और इस्तन पान कराने वाली महीला को आरेन तत्व की परियाप्त मात्रा चीरे से मिलती है जो इन दोनों तरह की महिलाओं के लिए ये बहुत जादा पौशक तत्व जरूरी है दोस्तो बालों को मजबूत और चमकदार बनाने के लिए भी जीरे का इस्तिमाल किया जाता रहा है बहुत लंबे समय से दोस्तो इसके लिए आप रात भर जीरे को पानी में भीगो कर रख दें और इस पानी का परियोग आप अपने बालों के लिए कर सकते हैं इसके लिए जब आप रात में जीरे को पानी में भीगो कर रखें सुभे उसको हलका गरम कर लें और उसको छान लें तो शैंपू करने के बाद आप इस जीरे के पानी से अपने बालों को दोया करें बालों को पोशन मिलेगा साथ ही उनमें चमक भी बहुत जादा आएगी इसके साथ आपको सिर्फ एक सावधानी बरतनी होगी दोस्तों सुभह यदि आप खाली पेट जीरे का सेवन कर रहे हैं तो उसके एक से डेड़ घंटे बाद ही आप कुछ खाएं या आप रात में इसका सेवन कर रहे हैं तो रात का खाना खाने के डेड़ से दो घंटे बाद जीरे का सेवन करें तभी आपको ये फायदा देगा दूसरी चीज यदि आप गुटका, पान, तमाखो, मांसा, हारी भोजन खाते हैं तो ये चीजें आप छोड़ने पर ही आप इसका फायदा उठा पाएंगे ये चीजें छोड़ दें और उसके बाद इससे बनी दवा यानि इससे बना पानी, पॉडर या डारेक्ट आप जीरा खा रहे हो तो उसी वक्त आपको फायदा ज़्यादा लगेगा यदि आप गुटका, पान, तमाख, वो बीड़ी, सिगरेट ये सब कुछ खा रहे होंगे तो इसके फायदे आपको कम नजर आएंगे दोस्तो इस चीज़ का ख्याल रखें सामका भोजन करने के कम से कम दो घंटे बाद ही जीरे के पानी का, जीरे के पॉडर का या जीरे का सेवन करना चाहिए, जो ज़्यादर फायदे मंद है दोस्तो ये थे जीरे के ऐसे फायदे जो आपके बहुत काम के हैं आप इसका सेवन करें और बहुत सारी बीमारे उसे छुटकर अपा लें दोस्तो इसके साइड एफेक्ट नहीं है इसलिए इसका सेवन करना बहुती सेफ है और बहुती फायदे मंद भी दोस्तो आज के लिए सिर्फ इतना ही आप ज़दी इसी तरह के कीमती और बहुत अच्छी नुसके देखना चाहते हैं और उनका फायदा उठाना चाहते हैं तो आप वेद कुमार की घरिलन उसके चैनल से जुड़े रहें और देखते रहें वीडियोज आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जब भी हम कोई भी वीडियो अपलोड करें तो तुरंत ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप आसानी से कोई भी जो अपलोड इमिडियेटली हुई है वीडियो उससे देख सके दोस्तो वीडियो देखने और सुनने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद